हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका आज के वीडियो में। अ, तो मेरे साथ हैं आज फिजिक्स के एजुकेटर आशीष सर। अ, सर, बच्चे बार-बार एक क्वेरी मतलब कमेंट बॉक्स में डालते हैं, आपके वीडियोस में भी डालते हैं कि, अ, अगर अपन बात करें NSEJS की, तो ईयर 2021 से पहले NSEJS में सर Maths भी आती थी, तो बच्चा Maths को भी इक्वल वेटेज देता था, जितनी वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ता था उतनी Maths भी पढ़ता था। तो उसको ना सर फिजिक्स और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल अप्रोच करना ना ईजी हो जाता था, क्योंकि वो साथ-साथ में Maths भी पढ़ रहा है। अब दिक्कत क्या आ रही है सर कि 2021 के बाद Maths तो आनी हो गई बंद, बट फिजिक्स और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स तो आज भी आ रहे हैं। तो वो बार-बार पूछता है कि क्या नाइन्थ की बेसिक Maths या एट्थ की बेसिक Maths पढ़कर वो फिजिक्स और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल अप्रोच कर पाएगा? अगर कर पाएगा तो ठीक है सर, उतनी वो स्कूल के साथ कवर कर लेता है, बट अगर उसको हायर Maths पढ़नी है तो कौन-कौन से टॉपिक्स उसको कवर करने चाहिए, कहाँ से कवर करने चाहिए और किस पर उसको ज़्यादा फोकस करना चाहिए ताकि वो फिजिक्स और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स को प्रॉपरली अप्रोच कर पाए। तो प्लीज़ सर आज आप बच्चों को इस बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए।
जी मैम, थैंक यू. आपने ये बहुत अच्छा कंसर्न रेज किया है। स्टूडेंट्स की अक्सर कर मेरे पास क्वेरीज आती हैं कि सर हम लोग फिजिक्स कर रहे हैं लेकिन हमें कुछ प्रॉब्लम आती है Maths में, या फिर हम लोग जब उनको फिजिक्स समझाते हैं ना तो वहाँ कुछ टॉपिक ऐसे हैं Maths के जो वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाते।
हम्म।
तो मैं ये कहता हूँ कि एग्जैक्टली Maths जो एट्थ और नाइन्थ में बच्चे पढ़ रहे हैं उससे आप लोगों की हायर फिजिक्स नहीं चल सकती। यानी आप लोग नाइन्थ का नॉर्मल फिजिक्स पढ़ रहे हैं या फिर टेंथ का फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो काम चलेगा, लेकिन यदि आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो NSEJS के लिए तो मैं ये मानता हूँ कि वहाँ आप लोगों को फिजिक्स एक हायर हायर लेवल पर जाके पढ़ना होता है।
हम्म।
यानी कि आप लोगों को इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक पढ़ने हैं, और लेकिन इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक को फिजिक्स में पढ़ने के लिए मैं मानता हूँ कि Maths की ज़रूरत है। तो उसमें हम लोग मानते हैं कि बच्चे को क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना आना चाहिए, उसको ज्योमेट्री जो है वो आनी चाहिए, एटलीस्ट उसके फॉर्मूले उसको आने चाहिए। एपी और जीपी का कुछ पार्ट उसको आना चाहिए जिससे कि कुछ जगह पर उसका एप्लीकेशन हो रहा है तो वो उसको अंडरस्टैंड कर पाए। लेकिन मैं कहता हूँ मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है ट्रिग्नोमेट्री, जिसको स्टूडेंट्स जो है वो क्लास टेंथ में पढ़ते हैं। और ये भी मैं मानता हूँ कि क्लास टेंथ में जब वो पढ़ते हैं ना तो लास्ट में जाके ये पार्ट पढ़ते हैं ट्रिग्नोमेट्री वाला। लेकिन नाइन्थ में जब आप लोग फिजिक्स पढ़ते हो ना, नाइन्थ में मोशन पढ़ता है ना बच्चा, तो वहाँ पर स्लोप नहीं समझ पाता। तो ट्रिग्नोमेट्री का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, मैं मानता हूँ, इसलिए ट्रिग्नोमेट्री उसको करनी ही चाहिए। देन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यानी कि कोऑर्डिनेट्स के बारे में उसको नॉलेज होनी चाहिए और स्ट्रेट लाइन उसको आना चाहिए। बहुत और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसको आनी चाहिए, मैं आ, बता देता हूँ। आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में मैं कहता हूँ कि उसको पोजीशन, किसी भी पॉइंट की पोजीशन क्या है ये पता होना चाहिए, डिस्टेंस फॉर्मूला उसको आना चाहिए। अब डिस्टेंस फॉर्मूला बच्चे स्टूडेंट्स जो है वो क्या करते हैं, रट लेते हैं, लेकिन रटना नहीं है, उसमें उसका कॉन्सेप्ट समझना होता है।
और मैं अभी जैसे बात कर रहा था कि slope of a line, students को ये वाला पॉइंट नहीं समझ में आता, तो ये सारी चीज़ें उसके लिए करना ज़रूरी है। और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि स्टूडेंट्स को इलेवेंथ की फिजिक्स में समझने के लिए उसको डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस जो है आनी चाहिए। मैक्सिमा मिनिमा क्या होता है, क्वेश्चंस को अप्रोच करने के लिए उसको ये पॉइंट भी आना चाहिए। लेकिन ये टॉपिक तो आप लोग ये मानता हूँ कि टेंथ के बाद ही पढ़ते हैं, तो अब इन टॉपिक को आप लोग ये सोचते हो कि कैसे अप्रोच करें।
हम्म।
तो मेरा कहना है कि हम लोग जब फिजिक्स उनके लिए स्टार्ट करते हैं ना, तो फिजिक्स की स्टार्टिंग में ही हम लोग बेसिक मैथमेटिक्स का एक सेशन लगाते हैं और उसमें ऑलमोस्ट जितना रिक्वायर्ड है उतना सेशंस हम लोग लेकर उनका बेसिक मैथ्स रन करते हैं, तो जिससे कि उनकी फिजिक्स है वो आसान हो जाती है और कहीं भी कोई भी डिफ़िकल्टी वो महसूस नहीं करते।
हम्म।
तो आई होप कि मैंने बेसिक मैथ्स के ये टॉपिक मैंने बता दिए हैं कि जितना NSEJS की फिजिक्स को चलाने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। बाकी और कोई ऐसा कंसर्न जो आपकी तरफ से आता हो?
तो मतलब सर जितनी Maths बच्चे को आनी चाहिए NSEJS क्वालिफाई करने के लिए उतनी आप अपनी क्लास में कवर करा रहे हैं। पर कुछ बच्चे होते हैं सर जिनको Maths बहुत ज़्यादा पसंद है और उनका जेई टारगेट रहता है और वो NSEJS दे तो रहे हैं बट वो और Maths पढ़ना चाहते हैं, इससे उनका मन नहीं भर रहा, सेटिस्फाई नहीं हो रहे, तो ऐसे बच्चे के लिए आप क्या बताएंगे सर?
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं और जिनका टारगेट होता है फ्यूचर में जेई करना।
हम्म।
तो मैं टॉपिक बताया हूँ कि भाई फिजिक्स के लिए आपको ये सारे टॉपिक आने चाहिए, फिजिक्स चलानी है तो ये टॉपिक आने चाहिए। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको अपना उद्देश्य है कि भाई यार मेरे को फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ना ही है, लेकिन मैथ्स से भी मेरा लिंक ना टूटे।
हम्म। हम्म।
और मैथ्स बहुत सारे बच्चों की स्ट्रांग होती है, लेकिन उस बीच में उनका टारगेट ये भी है कि NSEJS करना है, तो NSEJS में मैथ्स नहीं आ रहा है, तो या तो वो मैथ्स को पढ़ना बंद कर दें और स्कूल लेवल की फिजिक्स पढ़ते रहें।
बिल्कुल। हाँ। हम्म।
तो ये क्या है कि परफेक्ट बैलेंस नहीं है। मैं कहता हूँ कि इस तरीके से बैलेंस करने के लिए ना हम लोग ओलंपियाड गोल पर एग्जैक्टली आप देखोगे कि NSEJS के साथ साथ आईओक्यूएम का कोर्स भी चलता है। तो जिन भी बच्चों ने ओलंपियाड गोल को सब्सक्राइब किया है ना, तो वो मैथ्स भी पढ़ सकते हैं और NSEJS की तैयारी भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये परफेक्ट बैलेंस हम लोग एक ही सब्सक्रिप्शन में देते हैं जो भी स्टूडेंट्स ने सब्सक्राइब कर रखा है। तो मैं ये मानता हूँ कि आईओक्यूएम के ऊपर जो है वो मैथ्स क्या ही आप लोगों को पढ़ने की रिक्वायर्ड होगी। यदि आप लोगों ने आईओक्यूएम का मैथ्स पढ़ लिया तो ये मानता हूँ कि आप अप्रोच करना भी सीखोगे, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों के लिए यूज़फुल होंगी। तो ये दोनों सॉल्यूशन आपको एक ही जगह मिल रहे हैं। तो मैथ्स तो हालांकि हम लोग फिजिक्स जब पढ़ाते हैं तो सॉल्व शॉर्ट कर ही देते हैं, लेकिन और स्ट्रॉन्ग करना है तो आप लोग आईक्यूएम भी कंटिन्यू कर सकते हो।
बिल्कुल।
बिल्कुल स्टूडेंट्स, तो मुझे लगता है आपकी जो मेजर क्वेरी है वो सॉल्व हो गई होगी कि अगर सिर्फ NSEJS आपका टारगेट है और आपको कितनी Maths आनी चाहिए तो वो सर आपको इस कोर्स के साथ कंप्लीट करा ही देंगे। बट अगर आपको हायर लेवल की Maths पढ़नी है और Maths के साथ आप, आप अपना लिंक नहीं तोड़ना चाह रहे हैं तो आयोग क्यूएम का कोर्स अवेलेबल है। आपने Olympiad Goal सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको दोनों कोर्सेज वहां पर आराम से मिलेंगे, आप दोनों जगह बैलेंस बनाकर पढ़ सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी है या आप हमारे साथ एनरोल होना चाहते हैं, अभी तक आपने Olympiad Goal सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है बच्चों तो डिस्क्रिप्शन में Google Form Link अवेलेबल है, आप उस फॉर्म को भरिए, our team would contact you और आपकी सारी प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करेंगे बच्चों। बस अपना टारगेट क्लियर रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। All the best, let's crack it.